दो हजार चार में शुरू हुआ फेसबुक मिशन था आम लोगों को एक समुदाय के निर्मान और दुनिया को और करीब लाने की ताकत देना लेकिन ज्यादा शक्तियां, ज्यादा ताकत, ज्यादा जिम्मेदारी भी लाती है क्या फेसबुक और वाटसब, निर्बाद यानि लगातार, बेरोक, टोक, कम्मिनिकेशन यानि संचार से विश्व को पास ला रहे हैं या ये गलस सूचनाए, जोटी सूचनाए देने, प्रपेगंडा यानि फर्जी खबरे और अफ़ा फैलाने का सबसे बड़ा माध्यम बन चुके हैं क्या फेस्बुक वास्तब में एगनाश्टिक यानि अग्यवादी है, उत्तरदाई है, जवाब दे है, जिम्मेदार है या भारत के उन 30 करोर नेटिजेंस यानि इंटरनेट से जुड़े लोगों की कहानी है जो आए दिन वीडियो और टेक्स्ट के रूप में घणा, डर, गुस्से की भावना को बढ़ावा देने वाली जानकारी, सामगरी प्राप्त कर रहे हैं जानिए फेस्बुक कैसे एक मसीह को बढ़ावा देता है, जानिए क्या फेस्बुक भारत में वास्तम में लोगों को समुदाय बनाने की शक्ति दे रहा है या केवल एक व्यक्ति की राजनितिक महत्रकान्शाओं को पूरा करने की कोशिश कर रहा है जानिए किस हद तक डिजिटल मीडिया का प्रभाव भारत की राजनितिक प्रात्मिकताओं और चुनावी नतीजों पर है हम आपको बताएंगे कि किस तरह गलत या जूटी सूचना, फर्जी खबर या फाके जाल में ना फसें वेवपूफ ना बने अपने सूत्रों या माध्यमों को पहचाने जानिए शोशल मीडिया का कैसे दुर्प्योग होता है भीडी या जुन्ड का हिस्सा ना बने ये एक परदाफाश है भारत में फेस्बुक के असली चेहरे का परदाफाश फालो करें और पाएं सही जवाब असल जवाब